नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है April fool, बना दिया गया, हम सब बच्चों को बना दिया गया, अब बड़े ही बेहतर तरीके से बनाया गया। एक तरफ मोदी जी pariksha pe charcha कर रहे हैं, वो बता रहे हैं कि कैसे लड़कियां आगे बढ़ के हिस्सा ले सकती हैं भारत के विकास में। वो बता रहे हैं कि हम एक समय पे कैसे विभिन्न परीक्षाओं को टैकल करें, और इसको हमारे वीसी साहब बकायदे पूरे बच्चे बीएचयू के ऑफिसली ऑफिस में बैठा के दिखाया जा रहा है, बात किया जा रहा है। दूसरी तरफ जो इस वीडियो को दिखा रहा है, जो बता रहा है, इसी परीक्षा को खत्म कर रहा है। आज मैं आपको एक ऐसे वीडियो के बारे में बात कर रहा हूं जो कि एकदम मतलब इस लेवल तक जब कोविड नहीं है तब इस तरीके का डिसीजन प्रशासन ले रही है। मुझे कोई एक रीजन दे दे कि कौन सा रीजन है। क्या आपके पास पेपर कराने के लिए पैसे नहीं है? क्या आपके पास पेपर बनाने वाली टीम नहीं है? आज के समय में कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन के पास जब सीयूईटी बीएचयू का जा चुका है, सीयूईटी के पास जा चुका है, आपके पास काम का लोड घट गया है। आपका आप जो फॉर्म होगा वो आज भी 500 से 600, 700, 800 रुपए का आएगा। फिर भी आप सीएचएस के exam में इस तरीके के क्यों चीजों को ला रहे हो भाई? इन्होंने आज सीएचएस का एक लिस्ट जारी किया। स, मैं सच बताऊं, जब मैंने इस लिस्ट के बारे में सुना कि बीएचयू ने ऑफिशियली ये नोटिस दे दिया, मैं आपको नोटिस दिखा देता हूं। इन्होंने यहां पे एक नोटिस दिया, स्कूल Admission 2022। जब इन्होंने नोटिस दिया, आप बिलीव नहीं करोगे, यहां से बस थोड़ी ही दूर पे मैंने हॉल में बैठा हुआ था, मुझे कॉल आया कि फाइनली नोटिस आ गया, आप वीडियो बना दो। मैं जब इस नोटिस को अपने स्मार्ट बोर्ड पे खोल के देख रहा हूं, मैं एकदम रेडी हो गया। मैं ऐसे कॉलर माइक लगा लिया, पूरा कैमरा वैमरा सेट हो गया। फिर मैं सोचा एक बार पढ़ लेता हूं कि क्या है। मैंने देखा वहां छठी और नौवीं का लॉटरी सिस्टम, ग्यारहवीं दसवीं के बेसिस पे एडमिशन होने जा रहा है। मेरा वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा था। मैं क्या वीडियो बनाऊंगा उसमें? मैं ये बताऊंगा कि हाँ आप किसी को भी ले आके भी पढ़ा दो स्कूल में। मैं क्या मैं क्या बनाऊंगा कि भाग्य के बेसिस पे आप एडमिशन ले रहे हो, ये मैं बताऊंगा इसमें कि आपका भाग्य तेज है तो आप आगे पढ़ सकते हो, आपका भाग्य डूबा हुआ है तो आपको आने की जरूरत नहीं है, यही बताऊंगा मैं। इसमें क्या बताऊंगा आप बता दो मुझे। भाई जब कोविड था आपने दो साल ऐसा करा, कोई दिक्कत नहीं है। सीएचएस आज इतना नामी है कि उसकी गूंज बिहार तक और लगभग साउथ इंडिया के कई स्टेट तक है। दिल्ली तक के बच्चे चाहते हैं कि उनको सीएचएस में पढ़ने का मौका मिले। सबको पता है कि प्राइवेट स्कूल की जो फीस है, कम से कम गार्जियन अगर साठ सत्तर हजार रुपए महीने का कमाता है तब जाके वो बड़े स्कूलों में पढ़ा सकता है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूं। अगर आपके पास एक अच्छा प्लेटफॉर्म था मेधावी बच्चों को छांट के निकालने का, उनको अपॉर्चुनिटी देने का, क्या मतलब ये हाइब्रिड बातें नहीं हो गई? एक साइड आप मतलब शिक्षा को ऊपर जाने की बात करते हो, दूसरे ही साइड उसी वेबसाइट पे जिसपे आपने लिंक सरा के हाँ भाई आओ ज्वाइन करो pariksha pe charcha करते हैं, उसी वेबसाइट पे आप बोल रहे हो कि हाँ ये पेपर इस बेसिस पे इस तरीके से होगा।
सही है, एकदम अति उत्तम, क्या विचार है। अरे कम से कम एक स्टूडेंट का भी ग्रुप बनाओ विश्वविद्यालय में। स्टूडेंट का ग्रुप इसलिए बनाओ ना, कम से कम जब कोई नोटिफिकेशन, जब आपकी कुछ प्लानिंग हो, उसमें हिस्सा दो बच्चों को। इतने भी गवार नहीं बने हैं हम लोग, यूजी पीजी कर रहे हैं कि आपको एक सजेशन मात्र ना दे सके। और आप अभी इतने भी ज्यादा बड़े पद पे नहीं पहुंच गए हो, और पहुंचे हो तो मुझे लगता है कि आपके अंदर फिर चीजों की कमी है। अगर आप सही मायने में डिसीजन नहीं ले सकते हो तो इसका मतलब आपके अंदर कमी है। आज सुबह के कॉल एक मेरे को आया, मेरी बात हुई, एक बच्चे का एडमिशन इलाहाबाद में हुआ है, वहां पे भी ठीक से स्टडी नहीं कराई जा रही है। वहां के वीसी मैडम ऑलरेडी एक महीने से बच्चों को परेशान करा, फाइनली पता नहीं क्या खिचड़ी करके अब पेपर कराने जा रहे हैं। नो डाउट कि बीएचयू के वीसी साहब जब से आए हैं चीजों को बहुत अच्छे से कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जो कमियां हैं उसको पूरा किया जाए और जो बेहतर पॉसिबिलिटी हो उस पर काम किया जाए। मेरे हिसाब से ये एक रीजन आप बता दो कि इस नोटिफिकेशन का क्या मतलब है, एक रीजन आप बता दो कि आप क्या सोच के बच्चों को एडमिशन लॉटरी, ई लॉटरी और आप उसको मेरिट बेस्ड एडमिशन दे रहे हो, क्या सोच के आप दे रहे हो। मैं क्या बताऊंगा कि एक तारीख से फॉर्म उपलब्ध हो जाएगा, फॉर्म फिलअप करोगे, ढेर सारा उनको करोड़ों लाखों रुपए दे दोगे और वो आपका भाग्य चेक करेंगे उस पर, यही मैं बताऊंगा, क्या बताऊंगा। आप सोच रहे हो कि मैं व्यूज पाने के लिए सब कर रहा हूं। आप जो भी मेरे वीडियोस देख रहे हैं एक बार मेरी प्लेलिस्ट जाके देख लेना, जाके एक बार मेरे प्लेलिस्ट देख लेना कौन से मैं वायरल वाले वीडियो बनाता हूं। हमेशा मैंने शिक्षा व्यवस्था पे बात करी है और कई बार मैं बहुत मर्यादित बोलता हूं, चीजों को बहुत ज्यादा इग्नोर करके बोलता हूं। मेरे को बहुत सारी चीजें नजर आती हैं जो अक्सर कैंपस में दिख जाती हैं और बाकी विश्वविद्यालयों में दिख जाती हैं। तो विनम्र निवेदन है कि प्रशासन बच्चों के साथ ऐसा लापरवाही ना करे। मैं अभी ट्वीट कर दूंगा, मुझे पता है मेरे एक करने से कुछ नहीं होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा। वैसे भी ये बच्चे बारहवीं, ग्यारहवीं, नौवीं, छठी के हैं, इनके बेचारों के पास मोबाइल भी नहीं होता, क्या ही जाकर रिट्वीट करेगा। हाँ, लेकिन जो समझदार लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको पल्ले पड़ जाए तो आप कर देना, लेकिन अब क्या ही किया जा सकता है। लेकिन ये बात समझना पड़ेगा। मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से दूंगा आपके कमेंट बेसिस पे, आप क्या चाहते हो। हाँ, लेकिन इस बात को समझना पड़ेगा कि एक एक जगह पे हजार हजार गलतियां देखने को मिल रही हैं। कोई एक रीजन बता दो कि कैसे आप मेधावी छात्रों को आगे ला रहे हो, ग्रामीण परिवेश के बच्चों को, या फिर जो इकोनॉमिकली वीक बच्चे हैं उनको अगर एक प्लेटफॉर्म मिला था वो भी आज हाथ से छीन रहे हो। मुद्दा बहुत बड़ा है। अभी अगर मैं डिस्कस करने लगूं ना, सीयूईटी पे डिस्कस कर लो, मैं, मैं, मैं बोल रहा हूं ना, मेरे से डिस्कस करो, मैं बताता हूं आप लोगों ने कितनी कमियां कर रखी हैं। आप मेरे से पूछो ना कि आईटी और नीट में आप लोगों ने कौन सी कमियां कर रखी हैं। आप, आप मेरे से पूछो ना कि सोसाइटी में कैसे आपने क्लास डिवाइड कर रखा है। स्टूडेंट के बीच में एक आज इलाइट और एक लोअर क्लास डिवाइड हो चुका है। एक बच्चे को पूरी सुविधा मिलती है पढ़ने का, दूसरे बच्चे के पास कोई सुविधा नहीं है। वो, वो रह जा रहा है गांव में, वो उसी, उसी में रह जा रहा है। वो सोच रहा है हाँ ठेला लगा गुजारा कर लेंगे।
क्या समाज का विकास होगा, क्या भारत आगे बढ़ेगा, मेरे को बता दो फिर कैसे भारत बढ़ जाएगा आगे। जो बच्चे यहाँ पे ऑलरेडी यूजी पीजी कर रहे हैं उनको भी अच्छे तरीके से ग्राउंड लेवल पे काम करने का मौका नहीं मिलता है। अब बोलोगे ग्राउंड लेवल का काम क्या होता है? अरे भाई कम से कम प्रैक्टिकल नॉलेज तो कुछ होना चाहिए, किताबी नॉलेज को भी अच्छे से दिमाग में नहीं भरा जा रहा है। आप सोच रहे होगे कि मैं, मैं इस संस्था से जुड़ा हुआ हूं और मैं बड़ा गलत बोल रहा हूंगा या मैं बहुत गलत कर रहा हूं। मैं बोल रहा हूं कि एक पैरेलल स्टूडेंट्स का भी ग्रुप बनाया जाए और उस स्टूडेंट्स के ग्रुप से कम से कम डिसीजन लिया जाए। बेशक हम लोग पढ़ने आए, मैं ये बोल ही नहीं रहा हूं कि यहाँ छात्र संघ चलना चाहिए, बट एक प्रोफेशनल तरीके से एक स्टूडेंट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ही रखो आप, या फिर आप उसी वेबसाइट पे पोल क्रिएट करके वहां से भी डिसीजन ले सकते हो, या फिर खुद आप इतने मैच्योर हो, इतने अच्छा नॉलेजेबल हो कि आप खुद भी डिसीजन ले सकते हो, लेकिन एक सही डिसीजन लो। आप गलत कर रहे हो, ऐसे यूनिवर्सिटी नहीं चलना चाहिए, ये गलत हो रहा है, पूरे छात्रों के साथ गलत हो रहा है। आप बोलोगे तो मैं आपको 10-15 ऐसी ऐसी पॉइंट्स की बात कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, आप मेरे को बताना, फिर मैं, मैं बना दूंगा वीडियो, मेरे पास है कंटेंट, मैं जान रहा हूं ना कहां कहां चीजें सही हो सकती हैं। अभी यूनिवर्सिटी का क्या हाल है मैं, मैं बताता हूं कहां क्या हाल है, मेरे साथ पूछ लेना, मैं, मैं यूनिवर्सिटी के एक एक चीजों को बता दूंगा आपने यूनिवर्सिटी में कितने सुधार रखा कर रखे हैं। तो ये वीडियो मैं सीएचएस के लिए शूट कर रहा था, लेकिन मैंने बहुत सारी बातों को बताया। सीएचएस इस तरीके से नहीं होना चाहिए था। एक नामी, बहुत ज्यादा रेपुटेटेड, बहुत अच्छी स्कूल है, ठीक है। कभी मैंने भी उस स्कूल का एंट्रेंस दिया था, जाके आप उस मेरे सेशन का रिजल्ट देख लेना, मैं भी क्वालिफाई करा था। उस टाइम पे मेरे पास जेएनवी का ऑप्शन था, मैंने जेएनवी चूज करा, मैं जेएनवी में पढ़ा और आज मैं बीएचयू में पढ़ा। तो मैंने, मेरे को, मैं टैलेंटेड रहा हूँ, हो सकता है मेरे पास बहुत अच्छा, मैं पढ़ने में अच्छा रहा हूं, लेकिन मेरे को प्लेटफॉर्म भी दिया गया था। अगर उस समय मेरे को भी मेरिट बेस पे या लॉटरी खींच के एडमिशन मिलना होता तो ना ही मैं सीएचएस में जा सकता और ना ही मैं, अ, जेएनवी में जाके पढ़ सकता। मैं भी ऐसे ही कहीं बैठा होता कोने में, फिर कोई वैल्यू नहीं होती। अगर बच्चे का दिमाग का आपको देखना है कितना टैलेंटेड है तो उसे प्लेटफॉर्म दो पहले, उसे प्लेटफॉर्म छीनो मत। ये कोई तरीका नहीं होता है कि अ-, अच्छे एक, अ, बहुत अच्छा दिमाग है और उसको आप सड़ने दो, ऐसे ही काई लगने दो, नाले में सड़ने दो उसे, उसे ऐसे नदी में बहने दो, उसे प्लेटफॉर्म दीजिए, उसे आगे बढ़िया बढ़ाइए भाई। ये, ये दो तरफा बातें मत करिए, एक तरफ pariksha pe charcha कर रहे हैं और दूसरे साइड परीक्षा को हटा रहे हैं, ये कौन सी बात है? मतलब अजीब बात है। परीक्षा पर चर्चा हो रही है और परीक्षा ही हटा रहे हैं, किस चीज की चर्चा कर रहे थे फिर आप? क्यों चर्चा कर रहे हो भाई? क्यों इतना एडवर्टाइजमेंट कर रखे हो 10 दिन से? हटाओ, मत कराओ ये चर्चा वर्चा। मैंने खुद उसको, उस लिंक को शेयर करा, मैंने खुद स्टेटस पे लगाया वेलफेयर के लिए, मोरल बेसिस के लिए, क्या हमारे प्रधानमंत्री जी जा रहे बात करने परीक्षा पे, सबको सुनना चाहिए, वो बहुत ही नॉलेजेबल पर्सन है, कुछ ज्ञान मिलेगा, स्ट्रेस कम होगा, बच्चा डिप्रेशन में नहीं जाएगा। लेकिन क्या मतलब है, डिप्रेशन में तो जा रहा है भाई, एक साइड आप pariksha pe charcha करा रहे हो, दूसरे साइड आप पेपर ही हटा दे रहे हो, सही है? वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो को लाइक भी कर देना और अपने स्टेटस पे लगाना, और ट्वीट का लिंक, ट्विटर का लिंक है, ट्वीट भी कर देना। I hope कि कुछ अच्छा रिस्पॉन्स आए। बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसको भी देखते रहना। हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण, राधे राधे।